फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous metaphysical poet John Donne की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है A Lecture upon the Shadow. इसे 1633 में पब्लिश किया गया था उनकी कलेक्शन सॉन्ग्स एंड सॉनेट्स में। ये पोएम 26 लाइन की है जो कि 213 लाइन स्टैंजाज में बांटी गई है। साथ ही इसमें आयम्बिक पेंटामीटर का इस्तेमाल हुआ है और हर स्टैंजा की जो राइमिंग स्कीम है वो है A A B B C D D C E E E. Friends, ये पोएम जो है ये काफ़ी हद तक एक स्ट्रक्चर में शेक्सपियरियन जो सॉनेट्स हैं उनसे मिलती जुलती है, तो कई बार इसके स्टैंजास को शेक्सपियरियन सॉनेट के स्टैंजास से भी कंपेयर किया जाता है। इस पोएम की मेन थीम है लव। यहाँ पर लव को डिस्क्राइब करने के लिए काफ़ी सारे इमेजेस का यूज़ किया गया है और उनमें सन और शैडोज शामिल हैं। यहाँ पर पोएट ने बेसिकली ये बताया है कि किस तरह जो प्यार है उसकी शुरुआत होती है, धीरे-धीरे वो अपने एपिक पॉइंट पे पहुँचता है और फिर वो प्यार धीरे-धीरे ख़त्म हो जाता है। जिस तरह एक दिन में पहले सुबह होती है, फिर दोपहर का समय आता है और फिर शाम हो जाती है, यानी सूरज ढल जाता है, तो बस वैसी ही सिचुएशन यहाँ पर लव की यानी प्यार की भी दिखाई गई है। और इन सभी बातों को हम और बेहतर समझेंगे जब हम इस पोएम को पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, John Donne एक इंग्लिश मेटाफिजिकल पोएट थे। उनका जन्म हुआ था 22 जनवरी 1572 में और उनकी डेथ हुई थी 31 मार्च 1631 में। वो अपनी sonnets, love poems, religious poems, elegies, इन सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर रहे हैं और उनकी फेमस वर्क्स में death be not proud, valediction, a forbidden morning, the flea, the good morrow, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को भी पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। Stand still and I will read to thee a lecture love in love's philosophy. अब यहाँ पर पोएट कहते हैं कि सीधे खड़े रहो, हिलो नहीं, और मैं तुम्हें पढ़कर सुनाता हूँ। क्या सुनाता हूँ? तो एक लेक्चर, और उस लेक्चर का टॉपिक है लव। और इस लेक्चर, ये जो लेक्चर है ये कौन से सब्जेक्ट में आता है? तो लव्स फिलॉसफी में। यानी पोएट यहाँ पर खुद को एक लेक्चरर की तरह दिखा रहे हैं, लव के बारे में बताने जा रहे हैं और हम सभी से कह रहे हैं कि बिल्कुल ध्यान से सुनो।
These three hours that we have spent walking here, ये जो तीन घंटे हमने बिताए हैं यहाँ पर यूँ ही चलते हुए, two shadows went along with us which we ourselves produce. तो हमारे साथ और क्या चल रहा था, तो दो परछाइयाँ चल रही थी। जब तक हम घूम रहे थे हमारे साथ ये परछाइयाँ भी घूम रही थी, और इन परछाइयों को किसने पैदा किया है, तो खुद हमने। यानी अगर लिटरल वे में हम इसे देखें तो सिंपल सी बात है कि सूरज की रोशनी हम पर पड़ रही है और उससे क्या है, परछाइयाँ बन रही हैं। लेकिन अगर पोएम की इनर मीनिंग पर ध्यान दें तो यहाँ पर ये जो परछाइयाँ हैं वो लाइफ की प्रॉब्लम्स को सिग्निफाई करती हैं। तो पोएट कह रहे हैं कि हम जो ये अपने प्यार को आगे बढ़ा रहे हैं, इससे क्या है, सिर्फ प्यार ही आगे नहीं बढ़ रहा, हमारे प्यार में कुछ परेशानियाँ भी आगे बढ़ रही हैं जो कि हमारे साथ लगातार चल रही हैं। But now the sun is just above our head. लेकिन अब क्या है, सूरज सीधा हमारे सिर के ऊपर है। फ्रेंड्स, जब सूरज सिर के ऊपर होता है तो परेश जो परछाइयाँ होती है वो बहुत ज़्यादा छोटी हो जाती हैं, बिल्कुल हमारे पैरों के नीचे थोड़ी सी परछाई रहती है। तो सिंपली क्या है, यहाँ पर परेशानियाँ, वो परछाइयाँ जो कि परेशानियों को डिनोट करती हैं वो भी कम हो चुकी हैं। We do those shadows tread. और अब हम क्या कर रहे हैं, उन शैडोज़ पर ही चल रहे हैं, यानी हमारे जो पैर पड़ रहे हैं पर अपनी ही परछाइयों पर पड़ रहे हैं और हम उनसे लड़ते हुए आगे बढ़ रहे हैं। And to brave clearness all things are reduced. और अगर हम बात करें इस परेशानियों के बारे में तो ये क्या है, ये अब कम हो चुकी हैं। सूरज चूंकि सिर के ऊपर है तो परछाइयाँ छोटी हो गई हैं, तो इस तरह से क्या है, हमारा प्यार भी बिल्कुल अपने एपिक पॉइंट पर है और अभी हमारे प्यार में, हमारी लाइफ में परेशानियाँ भी बिल्कुल कम हो गई हैं। So whilst our infant love did grow, तो चूँकि हमारा ये जो इन्फेंट लव है, ये प्यार क्या है, ये अभी बिल्कुल न्यू है, फ्रेश है और धीरे-धीरे आगे बढ़ता चला जा रहा है, हमारा प्यार और ज़्यादा स्ट्रांग होते चला जा रहा है। Disguises did and shadows flow from us. तो क्या है, परेशानियाँ जो हैं, जो मुश्किलें हैं, वो अपना रूप बदल रही हैं और ये जो परछाइयाँ हैं ये हमसे इसी तरह से आगे बढ़ती चली जा रही हैं। ये बात यहाँ पर नोटिस करने वाली है कि जो परछाइयाँ होती हैं वो हमेशा उस इंसान से ही बनती हैं, तो उसी तरह जो हमारी परेशानियाँ हैं वो भी खुद हमारे द्वारा ही बनाई गई हैं।
एंड आवर केयर्स, और साथ ही किससे बनी है तो हमारे केयर्स से। हम जो एक दूसरे की परवाह करते हैं, हमारे मन में ये जो एक दूसरे के लिए प्यार है, उसी से ये परेशानियां भी पैदा हुई हैं। But now it is not so that love has not attained the highest degree. मगर अभी तक ऐसा नहीं हुआ है क्या कि प्यार ने अपने सबसे हाईएस्ट डिग्री पे, यानी प्यार अपने एपिक पॉइंट पर नहीं पहुंचा है, अपने फुल ग्रोथ में नहीं पहुंचा है। Which is still diligent lest others see, जो कि क्या है, डिलीजेंट है, यानी मेहनत कर रहा है ताकि दूसरे लोग भी उसे देख सके। यानी हमारा ये जो प्यार है ये भले ही अपने एपिक पॉइंट पर नहीं पहुंचा है, लेकिन ये दिन ब दिन आगे बढ़ता चला जा रहा है, हमारा प्यार और भी ज़्यादा स्ट्रांग होता जा रहा है। और मुझे विश्वास है कि एक दिन क्या होगा, इतनी ऊंचाई पर हमारा प्यार होगा कि सभी इस प्यार को देख सकेंगे। अब आगे पोएट कहते हैं, except our loves at this noon stay, we shall new shadows make the other way. यानी कि जब तक हमारा प्यार यहाँ इस नून टाइम तक रहेगा, यानी अपनी हाईएस्ट पॉइंट तक रहेगा, तब तक तो ठीक है, लेकिन जैसे ही वो इस टाइम से आगे बढ़ेगा तो क्या होगा, धीरे धीरे प्यार का लेवल कम होता जाएगा। जिस तरह से सूरज डूबने लगता है, प्यार भी धीरे धीरे कम होगा और हमारे पास क्या होगा, नई परेश परछाइयाँ बनेंगी, न्यू शैडोज़ बनेंगी। सन की डायरेक्शन चेंज होने से शैडोज़ लंबी होने लगती हैं, तो उसी तरह से हमारी जो परेशानियाँ हैं वो भी और ज़्यादा बड़ी हो जाएंगी। As the first were made to blind others, these which come behind will work upon themselves and blind our eyes. यानी सिंपली यहाँ पर पोइट कह रहे हैं कि जो पहले वाली परछ-, पर, परछाइयाँ थी, जो हमारी पहले की प्रॉब्लम्स थी, वो क्या थी, लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए थी। चूँकि जो सन था वो हमारे डायरेक्ट सिर के ऊपर था, तो परछाइयाँ बहुत छोटी थी, परेशानियाँ ना के बराबर दिखाई देती थीं। और ये क्या था, ये दुनिया को दिखाने के लिए बहुत ही अच्छा था, पूरी दुनिया ये सोचे कि हमारा प्यार बहुत महान है। लेकिन चूंकि अब टाइम बदल चुका है, परछाइयाँ लंबी हो गई हैं, परेशानियाँ बढ़ गई हैं, तो अब ये जो परेशानियाँ हैं ये हमें ब्लाइंड कर रही हैं। ये क्या कर रही हैं, हमारे प्यार को हमारे आंखों से दूर कर रही हैं और प्रॉब्लम्स हमें दिखा रही हैं कि देखो क्या-क्या परेशानियां शुरू हो गई हैं। If our loves faint and westwardly decline. अब आगे पोइट कहते हैं कि अगर हमारा प्यार धीरे धीरे फीका पड़ जाएगा और वेस्टवर्डली डिक्लाइन, चूँकि सूरज भी जो है वो वेस्ट की तरफ डूबता है, तो वेस्टवर्डली अगर हमारा प्यार डिक्लाइन करेगा, धीरे धीरे फीका पड़ जाएगा, To me thou falsely thine. तो क्या होगा? तो हम भी एक दूसरे को सही तरीके से नहीं देख पाएंगे। जिस तरह से प्यार भरी नज़रों से अभी हम एक दूसरे को देख रहे हैं, अगर हमारा प्यार फीका पड़ेगा तो हम उस तरह से एक दूसरे को नहीं देखेंगे। And I to thee mine action shall disguise. और मैं क्या करूँगा, तुम्हारे तरफ मेरे जो एक्शंस हैं, जो प्यार भरे मेरे एक्शंस हुआ करते थे तुम्हारे लिए, उन्हें मैं धीरे धीरे बदल दूंगा, डिस्गाइज कर दूंगा, उन्हें छिपा दूंगा, बदल दूंगा, और हमारा प्यार क्या होगा, धीरे धीरे फीका पड़ने लगेगा। The morning shadows wear away but these grow longer all the day. अब यहाँ पर बता रहे हैं पोएट की जो मॉर्निंग शैडोज़ थे, यानी प्यार की शुरुआत में जो प्रॉब्लम्स थे वो क्या हुए, धीरे धीरे फीके पड़ गए, क्योंकि जो सन था वो डायरेक्ट हेड के ऊपर आ गया, परछाइयाँ छोटी पड़ गई, तो प्रॉब्लम्स गायब हो गए। लेकिन अब जो ये सन डूब रहा है तो क्या हो रहा है, परछाइयाँ वापस से लंबी होती जा रही हैं, और अब ये परछाइयाँ जो हैं ये लंबी होती चली जाएंगी और जो परेशानियाँ हैं वो बढ़ती चली जाएंगी। But O love's day is short. लेकिन यहाँ पर एक और बात है, और वो क्या कि प्यार का जो दिन है वो बहुत छोटा होता है, हमारे पास तो ज़्यादा समय है ही नहीं। इफ़ लव डिके, और ऐसा कब होगा, जब प्यार बर्बाद हो जाए, लव डिके कर जाए, बर्बाद हो जाए, क्योंकि प्यार का दिन तो बहुत छोटा होता है, ज़्यादा समय नहीं होता। Love is a growing और फुल कांस्टेंट लाइट। प्यार क्या है, वो एक लगातार बढ़ता हुआ या हमेशा चमकती हुई वो एक रोशनी की तरह है जो कभी फीकी नहीं पड़ सकती है। प्यार में परेशानियां आती हैं ये सही है, लेकिन प्यार ख़त्म तो हो ही नहीं सकता, प्यार तो हमेशा बढ़ता चला जाता है। And his first minute after noon is night. और प्यार का जो पहला मिनट होता है उस नून टाइम के बाद वो कब होता है, तो डायरेक्टली रात के समय में। ये जो इवनिंग टाइम है उसमें तो परेशानियां बढ़ रही थी सूरज के कारण, लेकिन एक बार जब सूरज डूब गया, रोशनी चली गई और परछाइयाँ जो थी वो मिट गई रात के समय में, तो दोबारा से क्या हुआ, लव को अपना टाइम मिला और वापस से प्यार शुरू हो गया। यानी उन परेशानियों के बावजूद भी प्यार ख़त्म नहीं हुआ, वो वापस से ग्रो करने लगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। सिंपली पोएम में यही बताया गया है कि लवर्स की लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं और उन सभी प्रॉब्लम से हर एक लवर को लड़ना पड़ता है, लेकिन ये पूरी तरह से आप पर डिपेंड है कि क्या आपका प्यार उन परेशानियों से लड़ सकता है या नहीं, क्योंकि कितनी भी प्रॉब्लम्स क्यों ना आए, एक दिन वो सभी प्रॉब्लम्स ज़रूर ख़त्म होंगी और प्यार जो है उसे जीत ज़रूर मिलेगी। तो फ्रेंड्स ये थी विलियम वर्ड्सवर्थ की poem A Lecture upon the Shadow. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें।